अक्टूबर का आखिरी सप्ताह है, हल्की ठंडक हो गई है, धनिया बोने के लिए अब मौसम बिल्कुल सही है। नमस्कार मित्रों, लीजिए मैं फिर आ गई हूँ धनिया का वीडियो लेके और कुछ आज कुछ अलग तरह से बताऊंगी। धनिया कई तरह से बोया जाता है, बहुत प्रभावी तरीका है। सबसे पहले तो आप ये सीख लीजिए कि बोने के लिए इसको टू पीस कैसे करते हैं। कपड़े पर धनिया डालकर और बेलन से हल्का दबाव दें ताकि धनिया कुचले नहीं, बस टू पीस हो जाए। कपड़े पर इसलिए कि ताकि वो उचट के इधर उधर न जाए। किसी भी हार्ड चीज़ पे करके आप डाल सकते हैं। ये मैं गैस के प्लेटफॉर्म के ऊपर कपड़ा बिछा कर कर रही हूँ। बस इतना ही ध्यान रखना कि कुचल, जो टू पीस हो गया उसको अलग कर लें, कुचल ना जाए। ये जो धनिया मैं यूज़ कर रही हूँ ये ख़ास करके पत्ती के लिए यूज किया जाता है। ये मसाले में खाने वाला धनिया नहीं है जो कि हम जिसका पीस के मसाला खाते हैं, वो धनिया अलग होता है, वो देसी धनिया कहलाता है, ये हाइब्रिड है। इस तरह से थाली में लेकर हमने टू पीस वाला अलग कर लिया और ये जो खड़ा है वो अलग कर लिया और खड़े को दोबारा टू पीस कर लेंगे। आप चाहें तो खड़ा भी बो सकते हैं, लेकिन खड़ा धनिया बहुत देर से निकलता है, टू पीस जल्दी निकल आता है। ये जितना धनिया था उतनी ही वर्मी कंपोस्ट मिला ली, थोड़ी सी राख मिला ली। ध्यान रहे राख ज़्यादा ना मिला, राख मिला इसलिए रही हूँ कि ये एंटी फंगल का काम करती है। और खाद जो है ना वर्मी कंपोस्ट मिला रही हूँ, वो खाना खुराक इसको बीज को देगी तो पौधा उगते ही हेल्दी होगा। पिछली बार जो मैंने धनिया बताया था वो ऐसे ही छिड़क के बोना बता दिया था। आज के धनिया में मैं नाली बना के बता रही हूँ। मेरे श्रीमान जी मेरी मदद कर रहे हैं। ये जो मिट्टी तैयार की है इसमें 40% तक खाद है। एक नाली से दूसरे नाली की दूरी चार इंच के आसपास है। अगर खेत होता तो एक फीट लेते। ड्रम है, बहुत छोटी जगह है तो हमको थोड़ा लालच रहता है। गहराई नाली की एक से डेढ़ डेढ़ इंच के आसपास है। मिट्टी में एक दिन पहले अच्छे से पानी दे दिया था तो अभी मिट्टी में बहुत सारा मॉइस्चर है, लेकिन गीलापन नहीं है, भुरभुरी है। देख लीजिए खुरपी चलने से आपको समझ में आ रहा होगा। अब फिर हमने नाली में थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट डाल दिया। आपके पास न हो तो आप गोबर खाद भी डाल सकते हैं। गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट पुराना ही यूज करें। अगर नया खाद होगा तो उसमें फंगस अटैक का डर रहता है।
धनिया बोते समय हमसे ये गलती होती है कि हम ज़्यादा पानी दे देते हैं धनिया में और वो मर जाता है। तो आज मैं इसी विधि से बता रही हूँ कि हम सिंचाई करेंगे ही नहीं। हमने गीली मिट्टी में देखिए नालियाँ बनाई और इस तरह से खाद डाला और उंगली से खाद को भी मिला दिया। तो जो मिट्टी है यानी धनिया का जो घर है वो हमने अच्छे से सजा दिया, मिट्टी को खूब स्वस्थ बना दिया और अब धनिया बोएंगे। धनिया में गोबर की खाद और राख मिलाने का एक फ़ायदा ये भी है कि ये घना नहीं पड़ेगा। कितना भी घना डालेंगे हम तब भी उसमें इतना दूसरा मटेरियल मिला दिया है कि वो बहुत घना नहीं होगा। तो ये एक ट्रिक आप नोट कर लें कि जब भी कोई बारीक बीज हो, वो अक्सर पालक, मेथी, धनिया, चौलाई, अमरंथस घने पड़ जाते हैं हमसे, तो घना नहीं हो इसके लिए आप उसमें एक मुट्ठी की जगह दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट मिला लें और फिर वो कभी भी घना नहीं पड़ेगा। हर उसमें नाली में एक जैसा बोएंगे तो अच्छा रहेगा। कितना गहरा डाल रहे हैं इस बीज को, जो बीज का साइज उससे तीन गुने तक ले जा सकते हैं। ये एक इंच गहरा तो होगा आराम से, एक इंच गहराई तक आराम से निकल आता है धनिया। और थोड़ा गहरा रहता है तो उसको मॉइस्चर भी बरकरार रहता है। बहुत ऊपर डालने से जल्दी से मॉइस्चर सूख जाएगा, फिर धनिया को मॉइस्चर नहीं मिलता तो वो प्रॉपर अंकुरित नहीं होता। ठीक इसके विपरीत अधिक गहरा डाल दिया तो ज़्यादा मॉइस्चर मिल जाता है तो बीज सड़ भी सकता है। इसके अलावा ऊपर वाले का बहुत बड़ा रोल है। ऊपर वाले से मतलब है मेरा मौसम। अगर हमने बोया धनिया और मौसम एकदम से ऊपर नीचे हो गया तब भी अंकुरण नहीं होता। अंकुरित होने के लिए एक निश्चित वातावरण और निश्चित तापमान चाहिए, वो नहीं मिलता तो बीज अंकुरित नहीं होता। पॉली हाउस यही करके देता है कि बीज की फितरत जानकर उसको मौसम मुहैया कराता है। ये नालियाँ हमने बंद कर दी हैं और अब लगभग सारा बीज ढक गया है। फिर भी अगर हमें लगता है कि कहीं कोई दाना ऊपर रह गया होगा तो हम थोड़ी सी मिट्टी ऊपर से और डालेंगे ताकि हंड्रेड परसेंट ये हो जाए कि कवर हो गया। ये हमने मिट्टी के साथ थोड़ी सी खाद भी और डाली है तो खाद की मात्रा अच्छी खासी हो गई इसमें और ये मिट्टी डाल दी। मिट्टी छनी हुई है मेरी ताकि कोई ढेला नहीं हो तो बीज को निकल के आने में असुविधा ना हो। इसके बाद हम इसे मोटे कपड़े से ढक सकते हैं। अगर आपके पास पॉली शीट हो तो बहुत ही अच्छा है।
क्यों ढक रहे हैं? मिट्टी का मॉइस्चर बाहर न निकले। धनिया निकलने में कम से कम दस दिन लेता है, लेट अंकुरण होता है, तो दस दिन तक उसे लगातार मॉइस्चर चाहिए। यदि हम छत पे तीन मंजिल में हैं, आज हम पानी नहीं डाल रहे हैं, हो सकता है तीन दिन बाद ये मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, तो हम कपड़ा उठाकर चेक करेंगे और हमें लगेगा कि, कि ऊपर की लेयर सूख रही है तो हम स्प्रे गन से हल्का सा मॉइस्चर देंगे। ज़्यादा पानी धनिया में देंगे तो मरने की, धनिया बहुत जल्दी सड़ जाता है, मरने की संभावना रहती है। तो अभी तो मैंने ये कपड़े से ही ढक दिया है, कपड़ा ढक रहे हैं तो मोटा ढकें, और अगर मुझे मिल जाएगी तो मैं बाद में इस पर पॉली शीट भी ढकूंगी, अभी मेरे मुझे मिली नहीं। बीच बीच में कपड़ा उठाकर ये चेक करते रहें कि मिट्टी तो नहीं सूख रही, क्योंकि मिट्टी का मॉइस्ट रहना बहुत ज़रूरी है। यदि सूख रही हो तो आप स्प्रे गन से थोड़ा सा स्प्रे कर दें ताकि ऊपर की लेयर सॉफ्ट रहे। तो उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।